Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं Akanksha और आज के वीडियो में एक बहुत ही इफ़ेक्टिव क्रीम के बारे में बात करने वाली हूं, जो है ये tretinoin cream. और अगर आपकी Acne प्रोन स्किन है तो आपने डेफिनेटली इसके बारे में सुना होगा, इसको यूज़ भी किया होगा। आ, मैं बहुत सालों से इसको यूज़ कर रही हूँ। इसका ये मतलब नहीं है कि मैं और सारी चीज़ें यूज़ नहीं करती हूँ, करती हूँ, पर इसको वीक में एक से दो दिन यूज़ ज़रूर करती हूँ। इसने मेरी स्किन पे कैसे काम किया, मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा, जब मैंने इसके रिव्यूज़ पढ़े और देखे तो मुझे बड़े मिक्स्ड रिव्यूज़ मिले। कुछ लोगों को ये बहुत ज़्यादा सूट करती है, कुछ लोगों को ये बिल्कुल सूट नहीं करती है। मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा, मैं क्यों इतने सालों से यूज़ कर रही हूँ, अगर आप भी इसको यूज़ करना चा, चाहते हैं तो कैसे यूज़ करना चाहिए, कब यूज़ करना चाहिए, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, ये सारी बातें आज इस वीडियो में करेंगे। तो अगर आप इस क्रीम के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के एंड तक ज़रूर ज़रूर देखिएगा। तो अब स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले बात कर लेते हैं रेटिनॉल और ट्रेटिनोइन के बारे में। रेटिनॉल और ट्रेटिनोइन सभी ने सुना होगा और बड़ा कंफ्यूजन होता है इन दोनों चीज़ों में कि ये दोनों चीज़ें हैं क्या, क्या एक सेम है। तो जो रेटिनॉल होता है वो प्योर फॉर्म होता है विटामिन ए का। दोनों ही, दोनों में ही विटामिन ए होता है, पर ये प्योर नेचुरल फॉर्म होता है विटामिन ए का, जबकि जो tretinoin है ये सिंथेटिक फॉर्म होता है विटामिन ए का। रेटिनॉल बहुत ज़्यादा माइल्ड होता है, ज़रूरी नहीं है कि जब आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे तब आप इसको यूज़ करो, आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हो। और जो tretinoin होता है ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग फॉर्म होता है और जब भी आप इसको यूज़ कर करते हैं तो ज़रूरी है कि आप डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करे तभी आप इसको यूज़ करो, या फिर आप इस इसको यूज़ करने से पहले बिल्कुल अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या मैं इसको यूज़ कर सकती हूँ, या फिर आप कोई और ट्रीटमेंट करवाने गए हैं कभी भी तो आप ज़रूर बताएं कि मैं अभी ये tretinoin यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता है। मैं जो यूज़ करती हूँ tretinoin point five percent concentration में आता है, ये यूज़ करती हूँ। इसका एक माइल्डेस्ट फॉर्म भी आता है जो ब्लू कलर की पैकेजिंग में आता है। अगर आप स्टार्ट करने वाले हैं, आपने कभी ये क्रीम यूज़ नहीं की है तो आप उसे स्टार्ट करें, क्योंकि ये पॉइंट टू फाइव और पॉइंट फाइव और वन परसेंट के कॉन्सेंट्रेशन में मिलती है। तो बहुत ज़रूरी है कि अगर आप स्टार्ट करने वाले हो तो आप स्ट्रॉन्ग फॉर्म से स्टार्ट ना करें। जो रेटिनॉल है वो बहुत सारे सीरम्स में, जेल फॉर्म में, क्रीम्स में आपको मिल जाती हैं, आप उनको भी यूज़ कर सकते हैं। और ये tretinoin का मुझे सबसे अच्छा ये retino-A लगता है, तो इसका भी जो माइल्डेस्ट फॉर्म है, आप अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप उससे स्टार्ट कर सकते हैं। करते हैं कि ये क्रीम काम क्या करती है। ये जो क्रीम है ये यूज़ की जाती है Acne Pimple की प्रॉब्लम को दूर करने में। ये स्किन से Blackheads Whiteheads की प्रॉब्लम को भी दूर करती है। पर बहुत सारे लोग स्किन पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है तब भी इसको यूज़ करते हैं। जैसे मेरी स्किन पे अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है तभी मैं इसको यूज़ करती हूँ। उसका रीज़न ये है कि ये जो क्रीम है आपकी फाइन लाइंस, रिंकल्स एजिंग की प्रॉब्लम को दूर करता है, पिगमेंटेशन को दूर करता है, आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है, आपकी स्किन हाइड्रेटेड लगती है, ये सारे काम करता है। अब बात करते हैं काम कैसे करती है। तो हमारी स्किन की एक लाइफ साइकिल होती है। कुछ लोगों की स्किन की जो लाइफ साइकिल होती है वो बहुत देर से होती है, कुछ लोगों की बहुत जल्दी जल्दी होती है। तो आपने सुना होगा बहुत सारे प्रोडक्ट्स में कि ये जो प्रोडक्ट है ये न्यू स्किन सेल्स को प्रमोट करता है। तो इसका मतलब यही है कि मतलब जो नई स्किन है ना वो आ जाएगी और पुरानी स्किन जो है वो निकल जाएगी। अब पुरानी स्किन निकलती कैसे है? तो पीलिंग के थ्रू, बहुत सारी क्रीम्स या बहुत सारे ट्रीटमेंट्स लेने से स्किन एक्सफोलिएट हो जाती है। तो उसका मतलब क्या है कि मतलब पुरानी स्किन आपकी निकल जाएगी और न्यू स्किन आपकी आ जाएगी। और जो न्यू स्किन रहेगी तो वो जैसे कहते हैं ना कि बेबी स्किन बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगी, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फ्री रहेगी, तो वही आपकी स्किन आ जाती है। तो ये जो tretinoin cream है ये आपकी न्यू स्किन सेल्स को प्रमोट करती है, पुरानी स्किन को एक्सफोलिएट कर देती है। तो जो न्यू स्किन आती है वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी लगती है, Acne Pimple फ्री रहेगी, Blackheads Whiteheads नहीं रहेंगे, फाइन लाइंस, रिंकल्स, ये सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर देती है। और यही रीज़न है कि जिन लोगों को कोई प्रॉब्लम्स नहीं भी होती हैं वो लोग भी इसको यूज़ करते हैं। ये जो क्रीम है स्किन से बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर करती है और ये Acne Pimple के ट्रीटमेंट में भी यूज़ की जाती है। तो अगर आप इस क्रीम से अपने Acne Pimple को दूर करना चाहते हैं तो याद रखें कभी भी इस क्रीम की बहुत ज़्यादा क्वांटिटी आपको यूज़ नहीं करनी है। क्या होता है जब पिंपल होता है तो हम क्या करते हैं, बहुत सारी क्वांटिटी लगा लगा देते हैं हम अपने पिंपल्स के ऊपर। तो हमें लगता है कि जितना ज़्यादा क्वांटिटी लगाएंगे उतनी जल्दी ठीक हो जाएगा, पर इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं। अगर आप पिंपल के लिए इसको यूज़ कर रहे हैं तो याद रखिए पूरे स्किन पे नहीं लगाइए, जहाँ जहाँ आपके पिंपल हुए हैं वहाँ आपको लगाना है, पर बहुत कम क्वांटिटी आप इसकी यूज़ करें। अगर आप बिगनर हैं और इस क्रीम को यूज़ करना चाहते हैं तो ध्यान रखिए कि आपको ये क्रीम रात भर यूज़ नहीं करनी है। स्टार्टिंग में आप 40 मिनट्स 50 मिनट्स लगाइए और धीरे-धीरे आप इसका टाइम बढ़ाते जाइए। या फिर अगर आपको रात भर ही लगा के रखनी है तो आप ऑल्टरनेट डेज़ पे लगाइए, पर इसको रोज़ रोज़ यूज़ नहीं कीजिए, इससे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। क्या होता है, कोई भी क्रीम आप जब अपनी स्किन पे लगाते हैं तो उसको एडजस्ट होने में टाइम लगता है, तो स्टार्टिंग में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए आप इसको एकदम से बहुत लंबे टाइम के लिए नहीं लगाएं, धीरे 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 आप अपने, आप अपनी टाइमिंग्स बढ़ा सकते हैं। ये जो क्रीम है आप सिर्फ नाइट में यूज़ करें, दिन में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करें, सिर्फ रात को यूज़ करनी है। रात को यूज़ करने के बाद दिन में आपको सनस्क्रीन लगाना ही लगाना है। ये जो क्रीम है एक्सफोलिएट करती है आपकी स्किन को, एक्सफोलिएट करेगी तो क्या होता है, स्किन थोड़ी सी सेंसिटिव हो जाती है, जिसके ऊपर सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर आप सनस्क्रीन लगाना पसंद नहीं करते हैं, आपको सूट नहीं करता है, आपको आलस आता है, जो भी रीजंस हैं, अगर आप सनस्क्रीन नहीं लगा रहे हो तो इस क्रीम से आप बिल्कुल दूर रहिए, ये क्रीम आपके लिए नहीं है। बात करते हैं अगर आपको फाइन लाइंस की प्रॉब्लम है, एजिंग की प्रॉब्लम है, पिगमेंटेशन का प्रॉब्लम है, पिंपल्स के दाग धब्बे हैं उनका प्रॉब्लम है, ये सारी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए इसको कैसे यूज़ करें। तो अगर आपको ये सारी प्रॉब्लम्स भी हैं तभी आपको सिर्फ नाइट में ही लगाना है, दिन में सनस्क्रीन लगाना ही लगाना है। नाइट में इसके ऊपर आप कोई मॉइस्चराइज़र भी लगा सकते हैं, पर जो भी मॉइस्चराइज़र लगाएं ध्यान रखिए उसमें सैलिसिलिक एसिड, ग्लाइकोलिक एसिड, ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। मतलब आपको ये ध्यान रखना है कि इस क्रीम के साथ आपको वो सारी चीज़ें यूज़ नहीं करनी है जो स्किन को पील करती हैं, एक्सफोलिएट करती हैं। मतलब ये जो सारे एसिड्स होते हैं ना, सैलिसिलिक एसिड, बेंजोइल पेरोक्साइड हुआ, ये सारी चीज़ें स्किन को पील करती हैं, Acne Pimple को दूर करने के लिए यूज़ की जाती हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं, इसलिए इस क्रीम के साथ इसको यूज़ बिल्कुल भी नहीं करें। जब आप इस क्रीम को यूज़ करें तो आपको जो फेस वॉश है वो भी बहुत ज़्यादा माइल्ड यूज़ करना है। मतलब ऐसी सारी चीज़ें जो आपकी स्किन पे हार्श हो सकती हैं वो इसके साथ यूज़ बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो आपको फेस वॉश भी बहुत ज़्यादा माइल्ड यूज़ करना है जिसमें सैलिसिलिक एसिड ना हो, ग्लाइकोलिक एसिड ना हो, विटामिन सी वाले जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो भी इस क्रीम के साथ यूज़ नहीं करना चाहिए। और साथ ही साथ कई बार हम लोग क्या करते हैं कि लेमन यूज़ करते हैं स्किन पे, तो जब भी आप ये क्रीम यूज़ कर रहे हैं तो आपको लेमन भी आप अपनी स्किन पे यूज़ नहीं करना है। मतलब ये है कि आप जब भी ये क्रीम यूज़ कर रहे हैं आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट अपने साथ नहीं करने हैं। सिर्फ आप ये क्रीम यूज़ कीजिए, बहुत ही mild face wash, moisturiser, toner बहुत ही ज़्यादा माइल्ड होने चाहिए जिनमें अल्कोहल ना हो, एस्ट्रिजेंट्स वगैरह आपको इसके साथ यूज़ नहीं करने हैं।
यहाँ मैं हिमालय फेस वॉश से अपना फेस वॉश कर रही हूँ। फिर कम्प्लीटली ड्राई करने के बाद आप इस क्रीम को अपने चेहरे पे लगा लीजिए। याद रहे कि आपका चेहरा बिल्कुल ड्राई होना चाहिए और एक पी साइज़ अमाउंट लेके आप अपने फेस पे अच्छे से इसको लगा लीजिए।
क्रीम है ये बॉयज़ भी यूज़ कर सकते हैं, गर्ल्स भी यूज़ कर सकती हैं, पर अगर प्रेग्नेंट लेडीज़ और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स जो हैं वो इस क्रीम को यूज़ ना करें। ऑयली स्किन पे ये क्रीम बहुत अच्छा काम करती है क्योंकि स्किन ऑयली है तो थोड़ा सा ड्राइनेस हो जाएगी स्किन पे तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसलिए ऑयली स्किन पे तो बहुत अच्छी काम करती है। ड्राई स्किन को और ज़्यादा ड्राई बना देती है, तो इसलिए ज़रूरी है कि अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप इसको बड़ा सोच समझ के यूज़ कीजिए। हो सके तो आप वीक में दो या तीन दिन आप इसको यूज़ कीजिए, इससे ज़्यादा यूज़ नहीं कीजिए। इसको यूज़ करने के बाद एक बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए जो कि आपकी स्किन को अच्छे से हाइड्रेट करे। साथ ही साथ आपकी सेंसिटिव स्किन है, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा इसको लगाने के बाद आपको कुछ ईचिंग हो रही है, इरिटेशन हो रहा है, तो सेंसिटिव स्किन पे इसको यूज़ नहीं करें। साथ ही साथ अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है या फिर ड्राई स्किन है तो आप हमेशा इस क्रीम को लगाने से पहले अपने ये जो नोज़ एरिया होता है, लिप के आसपास जो की स्किन बहुत ज़्यादा पतली होती है, आइज़ के आसपास यहाँ पर पहले वैसलीन लगा लें और फिर बाकी स्किन पे इस क्रीम को लगाएं। इस क्रीम को आंखों के पास तो लगाना ही नहीं है, पर नोज़ के पास का एरिया और जो लिप्स के पास का एरिया है ना, इधर चिन के पास का एरिया, कई बार इस क्रीम को लगाने से ये सारे एरियाज़ जो हैं रेड होने लगते हैं, क्योंकि इधर की स्किन थोड़ी सी पतली होती है। बात करते हैं मैं क्यों इतने दिनों से इसको यूज़ कर रही हूँ, मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा। तो आज से बहुत साल पहले मैंने इसको स्टार्ट किया था। मतलब इस क्रीम के बारे में तो मुझे बहुत पहले से पता है, पर फिर भी मैं बहुत ज़्यादा रिसर्च करती हूँ, पहले हर जगह पढ़ लेती हूँ, रिव्यूज़ देखती हूँ, उसके बाद ही कोई चीज़ यूज़ करती हूँ। तो इसके रिव्यूज़ बड़े अच्छे लगे तो मैंने इसको यूज़ किया। तो जैसे कि बहुत सारे लोगों के साथ होता है कि उनकी स्किन पे और ज़्यादा पिंपल्स आ जाते हैं, ऐसे ही मेरे साथ हुआ, बहुत सारे पिंपल्स आ गए। तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या करूँ। फिर क्या होता है, जब बहुत सारे पिंपल्स आ गए, ज़्यादा बढ़ने लगे, तो लगा ये क्रीम मुझे सूट नहीं कर रही है और मैंने इसको बंद कर दिया। फिर भी फिर और कोई ऐसा ऑप्शन नहीं मिला कि जो मैं लगाऊं। कुछ दिनों बाद फिर से मैंने इसको लगाना शुरू कर दिया। इस बार जब मैंने लगाया तो मैंने इसको बड़ा लंबे टाइम तक लगाया, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, तो थोड़ा लंबे टाइम तक लगाया और फिर धीरे धीरे मेरे जो पिंपल्स हैं वो ठीक होने लगे। जब Pimple ठीक हो गए तो मैंने और भी सारी बहुत सारी चीज़ें की। ऐसा नहीं है कि इस क्रीम से ही हुआ, पर इस क्रीम ने मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प किया। तो मैंने इसको बहुत दिनों तक यूज़ किया और जब आप बहुत दिनों तक यूज़ करते हो तब समझ आ जाता है कि अब इसको ऐसे ही यूज़ करना चाहिए। तो मतलब जब विंटर्स हैं तो इसको थोड़ा कम कर देना है, क्योंकि विंटर्स में ऑलरेडी स्किन ड्राई होती है और ये स्किन को ड्राई करता है। तो आपको उस टाइम पे क्या करना है, इसको कम यूज़ करना है, वीक में एक दो बार ही यूज़ करना है, क्योंकि बाकी के दिनों में तो हम अलग अपना स्किन केयर कर सकते हैं। आपको सीरम यूज़ करना है, फेशियल ऑयल्स यूज़ करने हैं, वो बाकी के दिनों पे आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और बाकी इसको यूज़ कीजिए। अगर मानसून है तो आप बिल्कुल इसको ऑल्टरनेट डेज़ पे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उस टाइम पे हम ह्यूमिड के कारण हमारी स्किन चिपचिपी होती है, तो आप इसको ऑल्टरनेट डेज़ पे यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही गर्मियों में भी आप इसको ऑल्टरनेट डेज़ पे यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपको लगता है स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही है, एक्सफोलिएट कर रही है, तो आपको ऐसे नहीं करना है कि ड्राई हो रही है तो जो लेयर्स हैं आप उनके साथ छेड़खानी कर रहे हो, स्क्रैच कर रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र उस पर लगा लीजिए और ये ठीक हो जाएगा। मॉइस्चराइज़र अगर आपको समझ नहीं आता है, ये क्रीम लगाने के बाद बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है, तो आप कुछ देर के लिए बोरोलिन लगा सकते हैं, बोरो प्लस लगा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें करके आप ड्राइनेस दूर कर सकते हैं। मार्केट में आपको ट्रेटिनोइन के, रेटिनॉल के बहुत सारे क्रीम मिलेंगे, बहुत सारे जेल फॉर्म में आते हैं, सीरम्स में आते हैं, पर मैं मुझे सबसे अच्छा सस्ता सुंदर टिकाऊ यही लगता है। तो अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं, अगर आप ट्रेटिनोइन को यूज़ करना चाहते हैं, रेटिनॉल को यूज़ करना चाहते हैं, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
और इसका जो माइल्डेस्ट फॉर्म है प्लीज़ याद से वही यूज़ कीजिएगा। और जब ज़्यादा टाइम हो जाए तो फिर आप ये वाला यूज़ कर सकते हैं। पहले मैं वही यूज़ करती थी जो इसकी ब्लू पैकेजिंग आती है वही यूज़ करती थी, पर अभी कुछ दिनों से मैं ये यूज़ कर रही हूँ। आपकी स्किन पे कुछ एलर्जीज़ है और सनबर्न है या कुछ और एलर्जीज़ वगैरह हुई हैं, तब आप इस क्रीम को यूज़ नहीं कीजिए। यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, इसके बाद यूज़ कीजिए। ऐसा कुछ नहीं है कि कौन से एज ग्रुप वाले इसको यूज़ कर सकते हैं, पर फिर भी 18 प्लस ही इसको यूज़ करें। और इसको अगर आप क्योंकि इसको अगर आप सही तरीके से यूज़ नहीं करेंगे तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि आप एक बार अच्छे से हर जगह इसकी डिटेल ले लीजिए, आप सारी इन्फॉर्मेशन ले लीजिए इससे रिलेटेड, तभी आप इसको यूज़ करें। क्योंकि एक इतनी इफ़ेक्टिव क्रीम है कि आप इसको एक रात ही यूज़ करेंगे ना तो आपको अपनी स्किन पे चेंजेस नज़र आ जाएंगे। ऐसा नहीं है कि ठीक हो जाएगा आपकी स्किन से सब कुछ आ, सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी, ऐसा नहीं है, पर ये पहले दिन से ही काम करना शुरू कर देता है, तो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप सोच समझ के इस क्रीम को यूज़ करें। ये जो क्रीम है इजीली अवेलेबल है, मेडिकल शॉप पे आपको मिल जाएगा, ऑनलाइन भी आपको कहीं भी मिल जाएगा, बहुत ही इजीली अवेलेबल है। और इसका जो प्राइस है ओनली टू ट्वेंटी रुपीज़ है। दो साल तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ट्वेंटी ग्राम का ये पैक आता है और सिर्फ इसी साइज़ में आता है, तो आप इसको ले सकते हैं। मुझे तो ये क्रीम बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए इतने सालों से यूज़ कर रही हूँ और आगे भी यूज़ करती रहूँगी। और अगर आप भी ट्वेंटी फाइव प्लस हैं तो बिल्कुल इसको आप अपने स्किन केयर में इंक्लूड कीजिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ट्वेंटी फाइव के बाद ही आपकी स्किन पे जो रिंकल्स की प्रॉब्लम, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम और फाइन लाइंस जैसी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, जिससे कि स्किन बहुत ज़्यादा डल दिखती है। तो अगर आप भी अपनी स्किन को दस साल पीछे करना चाहते हैं ना तो इस क्रीम को ज़रूर यूज़ कीजिए, मतलब इस चीज़ को यूज़ कीजिए। रेटिनॉल को आप अपने स्किन केयर में इंक्लूड ज़रूर कीजिए। रेटिनॉल को बिल्कुल यूज़ कीजिए। ट्रेटिनोइन के माइल्डेस्ट फॉर्म को यूज़ करके देखिए, आपकी स्किन के पे काफ़ी चेंजेस नज़र आएंगे। और बिल्कुल आप इसको इंक्लूड कीजिए, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसके। पर इसको यूज़ करने से पहले जो भी सारी बातें मैंने बताई हैं वो सारी बातें ध्यान ज़रूर रखिएगा। और आपको इसके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन गूगल पे मिल जाएगी, Youtube पे मिल जाएगी, वो सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से कलेक्ट कर लीजिए। और अगर आपके मैं आई होप मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। अगर आपके फिर भी कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। अगर आज का वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो अब मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।